आज का जो विसह है वो छोटा नुस्खा बड़ालाव हमेशा से मनुस्यों की यह इच्छा रही है कि वो हमेशा जवान बने रहें और इसके लिए तरह तरह के उपाय करते रहते हैं तो आज जो मैं योग बताने जा रहा हूँ इसका प्रियोग करें और यह बहुत ही अच्छा योग है बुढ़ापे को दूर रखेगा चेरे पर जुरियां नहीं पड़ने देगा और बालों को काला रखेगा इसमें जो प्रियोग हुआ है ब्रिंगराज के पंचांग का प्रियोग हुआ है आप ब्रिंगराज ले लें और उसको दूल करके साफ करके छाया में सुखा लें और पूठ पीस करके कपड चांचोन बना लें जितना ब्रिंगराज लिया है उतना ही आप इसमें त्रिफला मिला दें और दोनों के बराबर इसमें पिसी हुई मिस्ट्री मिला दें अब यह नहीं समझ माया होगा तो खेप से मैं बता देता हूं जैसे ब्रिंगराज के पंचांग का चून 200 ग्राम हुआ इसमें 200 ग्राम त्रिफला मिला दें और दोनों का वज़न हुआ 400 ग्राम तो इसमें 400 ग्राम मिस्ट्री मिला दें आपकी अउसदी तयार हो गई इसको एक एक चमस सुबर साम गाय की दूद्र के साथ में लें तो इससे आपके आयू बढ़ेगी आपके चेहरे पर जुरिया नहीं आएंगी उड़ापा आपसे कोसों दूर रहेगा आपके काले बाल हमेशा काले रहेंगा तो यह काया कल्प के लिए बहुत सरल योग है इ इसका प्रियों आपके साथ में